तो स्वागत है आपका हमारे YouTube channel smart jobs में। तो दोस्तों आज की जो वैकेंसी आ रही है वो आ रही है I R B की तरफ से। तो दोस्तों बेसिकली ये है जो है ना ही ग्रुप से ही बिलोंग करता है। और गाइज यहाँ पर आप लोगों की वैकेंसी काफ़ी अच्छी रहने वाली है। यहाँ पर देखिए ये जो वैकेंसी है I R B किस क्षेत्र में वर्क करता है। देखिए जो आप लोगों के बड़े बड़े हाईवे बनाए जाते हैं या फिर बड़े बड़े रोड्स बनाए जाते हैं, यहाँ पर तो जो वर्ल्ड क्लास रोड्स बनाए जाते हैं उन उनको ये बनाने का यहाँ पर कंस्ट्रक्शन वर्क करता है। तो यहाँ पर आप लोग इसकी पूरे अबाउट में आप लोग यहाँ से जान सकते हैं। गाइज इसकी तरफ से I R B की तरफ से आप लोगों के लिए दो डिपार्टमेंट की तरफ से यहाँ पर वैकेंसी आ रही है। यहाँ पर ऑल इंडिया आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर सबसे ज़्यादा ग्रेट अपॉर्चुनिटी रहने वाली है सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इन तीन ब्रांचों के लिए तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी रहने वाली है, क्योंकि गाइज यहाँ पर आप लोग का कंस्ट्रक्शन का वर्क रहता है और ऐसा नहीं है कि अदर ब्रांच यहाँ पर एलिजिबल नहीं है। यहाँ पर गाइज जैसे सी एस हो गई, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गई, ये ब्रांच भी और अदर ब्रांच भी यहाँ पर एलिजिबल है, क्योंकि यहाँ पर गाइज कंप्यूटर कंप्यूटर का जो क्षेत्र है काफ़ी बड़ा क्षेत्र है, हर जगह यूज़ होता है। इसी प्रकार से इलेक्ट्रॉनिक्स हमारा हर जगह यूज़ होता है। कंप्यूटर के माध्यम से हम लोग काफ़ी चीज़ें यहाँ पर रिकॉर्ड करते हैं, कौन सा हमारा कंस्ट्रक्शन कहाँ चल रहा है, कौन सी चीज़ यहाँ पर रह गई है, ये सारी चीज़ें कंप्यूटर में फीड की जाती हैं और इससे अदर भी रिलेटेड यहाँ पर वर्क किए जाते हैं। गाइज हर क्षेत्र में का सभी ब्रांच का जो है एक एक अपना अपना अलग अलग वर्क होता है, तो इसीलिए आप लोग सभी यहाँ पर अप्लाई ज़रूर करें। तो गाइज आप लोग को किस तरीके से अप्लाई करना है, आप लोग इसकी मेन साइट पर जाएंगे जहाँ पर लिखा है welcome to I R B, वहाँ पर आप लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इस प्रकार की आप लोग को साइट देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पर एक ऑप्शन देख पा रहे हैं एंटर साइट। एंटर साइड में आप लोग को क्लिक करना है साइट पे एंटर होने के लिए। यहाँ पर आप लोग क्लिक करेंगे तो इसकी मेन साइड ओपन हो जाएगी। देख सकते हैं इस प्रकार का आप लोगों के पास पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन दिया गया है कैरियर। कैरियर ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे का टैब और न्यू टैब ओपन होगा। यहाँ पर दो डिपार्टमेंट आप लोग के ओपन हो जाएंगे, जिसमें आप लोगों की करंट ओपनिंग आ रखी है। करंट ओपनिंग दो डिपार्टमेंट में आई है, जैसे कंस्ट्रक्शन में और टोल में। तो गाइज ये जो दो डिपार्टमेंट है, पहला डिपार्टमेंट है कंस्ट्रक्शन का। तो इसमें जितने भी कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड आप लोग के वर्क होते हैं, जैसे हाईवे का कंस्ट्रक्शन वर्क हुआ गया, या फिर वर्ल्ड क्लास रोड का कंस्ट्रक्शन वर्क हो गया, या फिर अदर भी किसी प्रकार के यहाँ पर कंस्ट्रक्शन वर्क हो गया, इस तरीके का यहाँ पर कंस्ट्रक्शन किया जाता है। और टोल के मामले में तो यहाँ पर जो है यहाँ पर टोल से संबंधित आप लोग का वर्क किया जाता है। तो सबसे पहले गाइज हम लोग इसके फर्स्ट डिपार्टमेंट में वैकेंसी देखेंगे। तो हम लोग इसके डिपार्टमेंट में कंस्ट्रक्शन में देखने के लिए इस पर क्लिक करेंगे।
जिस प्रकार से हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे एक हमारा न्यू टैब ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। यहाँ पर आप लोगों की काफ़ी सारी वैकेंसी देखने के लिए मिल जाएगी। तो गाइज यहाँ पर फ्रेशर और एक्सपीरियंस दोनों के लिए वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। साथ ही साथ graduate, diploma, B E, B Tech, I T I सभी के लिए यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी वैकेंसी। अगर आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, देखिए अगर आप एक्सपीरियंस्ड हैं और यहाँ पर एम बी ए है तो अप्लाई कर सकते हैं। ग्रेजुएट है, यहाँ पर गाइस एक्सपीरियंस मांगा गया है, एज लिमिट यहाँ पर दी नहीं गई है। यहाँ पर एक्सपीरियंस है बी ई एम मैकेनिकल से असिस्टेंट जो है आप लोग की यहाँ पर इंजीनियर की पोस्ट रहेगी, सीनियर मैनेजर की पोस्ट रहेगी। ग्रेजुएट वाले हैं तो यहाँ पर मैं आप लोग को ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगी, ये सारी चीज़ें आप लोग खुद ही देख सकते हैं। लेकिन हम लोग जो मेन बात करेंगे वो करेंगे यहाँ पर देखिए फ्रेशर वालों की। तो जो हमारे फ्रेशर वाले स्टूडेंट हैं वो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर देखिए बी ई और डिप्लोमा वाले अप्लाई करेंगे, जो हमारे जिनके पास एक्सपीरियंस है। डिप्लोमा वाले हो गए, I T I वाले यहाँ पर अप्लाई करेंगे जिनके पास एक्सपीरियंस है। देखिए थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो आप लोग यहाँ पर देखेंगे बी ई वाले और डिप्लोमा सिविल वाले अप्लाई करेंगे जो हमारे फ्रेशर है। किस पोस्ट के लिए? जूनियर इंजीनियर की पोस्ट के लिए। और जूनियर इंजीनियर की पोस्ट के लिए आप लोग अप्लाई करेंगे। फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं, एक्सपीरियंस भी, क्योंकि यहाँ पर जीरो ईयर एक्सपीरियंस मांगा गया है, यहाँ पर फ्रेशर अप्लाई करेंगे। साथ ही साथ अगर वन से लेके थ्री ईयर एक्सपीरियंस है तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई करेंगे। एज लिमिट नहीं दी गई है, कोई भी एज लिमिट है आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो इस पोस्ट के लिए तो फ्रेशर अप्लाई कर देंगे। बाकी अगर आपके पास थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है इनके अकॉर्डिंग तो इन सभी ब्रांच के लिए आप लोग यहाँ पर अपोजिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर मैं अप्लाई करने का तरीका बता देती हूँ। अप्लाई करने का तरीका गाइस आप लोग का ये है, जैसे आप लोग यहाँ से करेंगे सिंपली वही तरीका है। उससे पहले हम लोग नेक्स्ट डिपार्टमेंट की यहाँ पर बात कर लेते हैं। टोल डिपार्टमेंट जो है हमारा, उसकी हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं। देखिए गाइस यहाँ से हम लोग अपने टोल डिपार्टमेंट को ओपन कर लेंगे। यहाँ से ओपन करने के बाद हमारा टोल डिपार्टमेंट में देखिए फ्रेशर की वैकेंसी देखने के लिए मिल जाएगी। जैसे यहाँ पर आप लोग देखेंगे जो एक्सपीरियंस है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, ग्रेजुएट अप्लाई करेंगे। और जो फ्रेशर है जैसे टोल सुपरवाइजर की पोस्ट के लिए zero to one year experience वाले अप्लाई करेंगे, मतलब फ्रेशर और वन ईयर एक्सपीरियंस दोनों अप्लाई करेंगे ग्रेजुएट वाले। इसी प्रकार से टोल एडमिनिस्टर की यहाँ पर दी गई है, उसके लिए भी फ्रेशर अप्लाई करेंगे, साथ ही साथ वन ईयर एक्सपीरियंस वाले भी अप्लाई करेंगे। अगर आप ग्रेजुएट हैं और साथ में आप लोग को बेसिक कंप्यूटर कोर्स आता है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं।
और देखिए यहाँ पर दिया गया है टोल ऑडिटर, इसके लिए आप लोग फ्रेशर अप्लाई करेंगे, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, इसलिए आप लोग यहाँ पर twelfth pass, diploma, I T I सभी अप्लाई कर सकते हैं। आप लोग को कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज यहाँ पर होनी चाहिए, जिससे कि आप लोग computer on off, M S Excel, PowerPoint ये सारी चीज़ें थोड़ा यूज़ करना आता हो। बाकी आप लोग नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे टोल ऑपरेटर के लिए, उसमें भी आप लोग का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, फ्रेशर एलिजिबल है। यहाँ पर एक्सपीरियंस अप्लाई नहीं कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ग्रेजुएट अप्लाई करेंगे। अब साथ ही साथ यहाँ पर देखेंगे एज लिमिट दी गई है, एज लिमिट आप लोग अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर देख सकते हैं, जितनी भी आप लोग की एज है और हाइट एंड वेट आप लोग देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें देखने के बाद आप लोग अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के पश्चात आप लोग देखेंगे यहाँ से आप लोग को अप्लाई करना होगा। अप्लाई साइन यहाँ पर दिया गया है, यहाँ से अप्लाई करके देखते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम लोग इस पर क्लिक करते हैं। जैसे ही इस पर हम लोग क्लिक करेंगे तो गाइस इस तरीके का टैब ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को फॉर्म फिलअप करना होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग फर्स्ट नेम अपना डाल देंगे। स्टेप बाय स्टेप हम लोग यहाँ पर देखेंगे, जैसे आप लोग जिस भी पोस्ट के लिए यहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं उस पोस्ट को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से आप लोग क्लिक करके जो भी पोस्ट आप लोग यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं उसके लिए सेलेक्ट कर लेंगे। फर्स्ट नेम डाल देंगे, last name, father's name, date of birth. Then आप लोग मैरिटल स्टेटस अगर सिंगल है तो यहाँ पर सिंगल रहने देंगे, जेंडर डाल देंगे, मेल फीमेल, फ़ोन नंबर डालेंगे जो आप लोग का करंटली में ऑन है, आपकी ईमेल आईडी, साथ में पैन कार्ड, आधार कार्ड। ये डालना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये गाइस आप लोग के लिए सभी वैकेंसी के लिए जो है एक मेन चीज़ हो जाती है। साथ में यहाँ पर आप लोग का कम्युनिकेशन एड्रेस डाल देंगे, आप लोग का जो एड्रेस होगा मेन एड्रेस डालने के बाद यहाँ पर स्टेट डाल देंगे, कंट्री और यहाँ पर जो जो आप लोग की सिटी और यहाँ पर कोड डाल देंगे। कोड डालने के बाद थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आप लोग की जो है एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस नहीं है फ्रेशर पे रहने देंगे, अगर है तो आप लोग इस पर क्लिक कर देंगे, जितना भी एक्सपीरियंस है उतने ही आप लोग डाल देंगे। उसके बाद आप लोग एजुकेशन फिलअप करेंगे, जो भी आप लोगों के पास एजुकेशन है, यहाँ से आप लोग के पास ट्वेल्थ है या फिर अदर कोई क्वालिफिकेशन है तो उस तरीके से आप लोग कर सकते हैं। यहाँ पर ब्रांच सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी आप लोग की ब्रांच है, कॉमर्स वगैरह है या फिर अदर कोई है और या फिर आप लोग की टेक्निकल ब्रांच है। यहाँ पर पासिंग ईयर। उसके बाद यहाँ पर आप लोग एक्सपीरियंस वाले, अगर एक्सपीरियंस वाले नहीं है तो आप लोग एन ए भर देंगे, अगर नहीं भरना चाहते हैं तो यहाँ से फिलअप भी ऐसे रिक्त छोड़ सकते हैं। यहाँ से चूज फाइल से जाकर आप लोग अपना रिज्यूम यहाँ पर सेंड करेंगे। रिज्यूम सेंड करने के बाद यहाँ पर आप लोग सबमिट या फिर सेंड कर देंगे। इस तरीके से आप लोग का फॉर्म सबमिट हो जाएगा। करने के बाद आप लोग का पूरा फॉर्म यहाँ पर फिलअप हो जाएगा। तो इसी तरीके से आप लोग को दोनों फॉर्म फिलअप करने हैं। यहाँ पर देखिए जैस जिस प्रकार से मैंने टोल ऑपरेटर के, के लिए यहाँ पर किया है उसी प्रकार से आप लोग अदर यहाँ पर जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सभी जॉब के लिए सेम प्रकार से अप्लाई होगा।